नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Heena Kudyar, plastic surgeon, The aesculpir clinic, Delhi से। तो आज मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगी एक फ़ीमेल बॉडी की बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर ब्रेस्ट के बारे में, जिसके बारे में अक्सर फीमेल्स बहुत खुल के बात नहीं कर पाती हैं। तो आज मैं आपको ब्रेस्ट रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं उनके बारे में बताऊंगी और उनके क्या क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो एक परफेक्ट breast size एक परफेक्ट बॉडी शेप के लिए बहुत ही ज़रूरी है, बट कुछ केसेस में ये साइज़ डिसप्रोपोर्शनेट हो सकता है। जैसे कि ब्रेस्ट कुछ फीमेल्स में कम डेवलप्ड हो सकती है, उसके कई रीजंस होते हैं, और कुछ फीमेल्स में ये breast size बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सबसे पहले बात करें रिड्यूस breast size का, तो ये कंडीशन ज़्यादातर जेनेटिक होती है, उन फीमेल्स में देखी जाती है जहाँ पे ब्रेस्ट डेवलप नहीं होते। और दूसरी तरफ है बहुत ज़्यादा इंक्रीज्ड breast size, जो कि मोस्टली प्रेगनेंसी के बाद देखा जा सकता है या उन फीमेल्स में देखा जाता है जो प्यूबर्टी अटेन करती हैं, और कुछ केसेस में ये परसिस्ट करता रहता है। और तीसरा कारण है ओवरऑल वेट गेन। अगर आपकी बॉडी वेट बढ़ रहा है तो उसके कारण भी आपका breast size इंक्रीज़ हो सकता है। अब इन दोनों परेशानियों का हम कैसे समाधान कर सकते हैं? जैसे जो रिड्यूस breast size है उसमें हमारे पास दो ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं। जो पहला है वो है इम्प्लांट सर्जरी। उसमें हम क्या करते हैं, एक silicone based implant breast tissue में डालते हैं और अप्रोप्रिएट आपकी वेट और बॉडी हाइट उन सब चीज़ों को देखते हुए हम एक अप्रोप्रिएट साइज़ का इम्प्लांट डालते हैं जो कि आपकी बॉडी शेप को एनहांस करता है। अब इस इम्प्लांट को लेके कुछ फीमेल्स का ये बहुत सारे क्वेरीज रहती हैं, कुछ डाउट्स होते हैं, तो उन सब डाउट्स को हम आप अपने कंसल्ट अपने एक्सपर्ट से कंसल्ट करके क्लियर कर सकते हैं। जो कि बहुत कॉमन डाउट है वो है कि क्या हम इम्प्लांट के बाद ब्रेस्ट फीड करा सकते हैं? तो यकीनन आप उसको करवा सकते हैं। कुछ केसेस में हो सकता है थोड़ा कम हो, बट डेफिनेटली आप इम्प्लांट डालने के बाद भी ब्रेस्ट फीड कर सकते हैं। अब कई फीमेल्स या कुछ लोग इम्प्लांट्स को लेके काफ़ी ज़्यादा वो रहते हैं कि क्या ये सेफ़ है, क्या ये लाइफ लॉन्ग, मतलब कितनी इनकी लाइफ रहती है। तो उन केसेस में हमारे पास दूसरा ऑप्शन भी है जिसको कि हम फ़ैट ग्राफ्टिंग कहते हैं। अब फ़ैट ग्राफ्टिंग में हम क्या करते हैं कि आप ही की बॉडी से फ़ैट लेके हम ब्रेस्ट में डालते हैं और breast size को इंक्रीज़ करते हैं। तो reduce breast size हम इन दो तरीक़ों से इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब अब हम बात करते हैं इंक्रीज breast size का। इंक्रीज breast size सिर्फ एक कॉस्मेटिक प्रोसीजर नहीं है, ये इस वजह से फीमेल्स को बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं, जैसे shoulder pain, neck pain, rashes, ये बहुत कॉमन कंप्लेंट्स हैं जिनके साथ आ, मतलब फीमेल्स हमारे पास आती हैं और उनका breast size बहुत एनलार्ज होता है। तो ये भी हम ये भी करेक्टेबल है, इसको भी हम ठीक कर सकते हैं। हम ब्रेस्ट रिडक्शन सर्जरी करते हैं इस चीज़ के लिए, और ब्रेस्ट रिडक्शन सर्जरी एक बहुत ही सेफ़ और बहुत ही सेटिस्फाइंग प्रोसीजर है इन फीमेल्स के लिए। तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगी कि बहुत आ, मतलब बीइंग फीमेल्स आप ये सब इश्यूज़ बहुत खुल के बात नहीं कर सकते इनके बारे में, बट फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो तुरंत अपने एक्सपर्ट या डॉक्टर से मिलें और अपनी प्रॉब्लम्स को परमानेंटली सॉल्व करें। Thank you.